आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC MAKER परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। Railway में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC MAKER लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से Railway एएलपी तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए Download करें SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
गुड इवनिंग आप सभी को, जय हिंद जय महाराष्ट्र भाई। आरपीएफ का एग्जाम सब पता बताया जाएगा भाई, रुक जाओ, जब आएगा सबका सब पता, ठीक है। हर हर महादेव, जय माता दी, जय माता दी भाई। महारानी का वैसे भी दिन चल रहा है, आज दूसरा दिन है, तो उपस्थित यहाँ पर सभी महारानियों को मेरा नमन, देवों को भी नमन <laughs> ठीक है। और भाई सब लोग जरा सेशन शेयर कर देंगे फटाफट तो, ठीक है। Good evening, good evening sir, फटाफट चलिए सर प्रणाम सर आपको भी, ठीक है। बहुत बढ़िया दोस्तों, आप लोग सभी उपलब्ध हैं। चलिए आज मैं बताता हूँ भाई, आज हम reasoning में आयु के ऊपर बेस्ड जितने भी हमारे प्रॉब्लम आते हैं एज के ऊपर, वैसे खैर लिस्ट तो बहुत लंबी है, reasoning का ये टॉपिक नहीं है, सही बताऊं तो ये कोर reasoning का टॉपिक नहीं है। प्रणाम प्रणाम भाई आपको भी, ठीक है, गुड इवनिंग गुड इवनिंग। खैर ये कोर reasoning का पार्ट नहीं है, लेकिन ये मैथमेटिकल पार्ट है, जो ये है मैथमेटिकल, लेकिन कभी कभी reasoning में इसके प्रश्न पूछे जाते हैं। जो प्रश्न पूछे जाते हैं दोस्तों बहुत हाई लेवल के नहीं आते कि मतलब बहुत बड़े क्वेश्चन दे दिया और reasoning में आप नहीं कर पाए, ऐसा नहीं आता है, ठीक है। चलो भाई आपको मैं यहाँ पर आज चीजें बताऊंगा। गुड इवनिंग, ठीक है, आपका वेट कर रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद मैम, बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। चलिए प्रणाम आपको भी, ठीक है दोस्तों। बताता हूँ तो जो ये reasoning का टॉपिक ना होके फिर भी चीज़ें मतलब हैं कि इसमें आप थोड़ी चीज़ें अगर आप जानेंगे, छोटी मोटी चीज़ें आप जानेंगे तो बहुत अच्छे से आपका मैथ्स में भी अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आप इजीली इसको कर पाएंगे, ठीक है। चलिए तो reasoning के बेस्ड में क्या आता है या reasoning के पर्पज से इसके क्या आना चाहिए या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कैसे आए हैं, मैं आपको कुछ क्वेश्चंस भी कराऊंगा, इससे आपको पता लगेगा कि दोस्तों जो भी हमें टॉपिक पढ़ाया जा रहा है वो कैसा है, ठीक है। चलिए भाई आते हैं।
आ, बस बस भाई जल्दी, उमंग चौधरी बिजनौर जी सर जल्दी ही आएगा, जितना हो सके जल्दी जल्दी, बाईस से वो है एग्जाम है तो फिर जल्दी से जल्दी आ जाएगा कार्ड, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्त, ये हो गया reasoning, आगे बताता हूँ, आयु से मैं बता चुका हूँ। चलो भाई आप बोलेंगे सर किस एग्जाम के लिए, जहां पर भी इसके क्वेश्चन आते हैं दोस्तों reasoning में, उसको मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलिए आगे आइए, क्या कह रहे हैं। अच्छा आपको बताऊं कि जिन्होंने भी जीडी दिया है कट ऑफ उसकी आई है, ठीक है, एनालिसिस आप कर लीजिएगा सर, अभी सर आठ बजे से लेकर आएंगे। क्या होगा वहां पर, वहां पर कितने मार्क्स पर होगा सिलेक्शन ये बताया जाएगा कि कहां पर या फिर किस जगह पे, या फिर जैसे आप यूपी से हैं, बिहार से हैं, तो वहां कट ऑफ कितना जाएगा, कितने लोग का सिलेक्शन होगा, ठीक है, उसके ऊपर बेस्ड है, आप इसको देख सकते हैं। आज ही आठ बजे है सर का प्रीमियर, ठीक है। चलिए दोस्त आगे चलते हैं, और आगे चलने से पहले प्रश्न तो चलो मैं बता ही दूंगा, प्रश्न तो है ही हमारे पास। चलो आगे, बहुत बढ़िया, ठीक है, हर हर महादेव भाई, ठीक है। मैं चीजें थोड़ी सी बताऊंगा गाइस, थोड़ी टेक्निकल, थोड़ी सी टेक्निकल मैं चीजें बताऊंगा। आप बोलेंगे सर टेक्निकल चीजें क्या बताएंगे आप, जो मैं टेक्निकल चीजें बताऊंगा दोस्तों उस पर बस थोड़ा ध्यान दीजिए। प्रश्न पर आऊंगा बहुत आराम से, मात्र दस मिनट आपका लूंगा दोस्तों, ठीक है, हर हर महादेव भाई, मात्र दस मिनट आपका लूंगा, फिर आराम से आगे चलते हैं। थोड़ी चीजें मुझे बताने दीजिए। कहने का क्या मतलब क्या है बच्चे, मान लीजिए ये राम है, ठीक है, और यहां पर श्याम है। सब लोग जरा सेशन शेयर कर दें तो, ये राम है भाई और ये श्याम है। आप बोलेंगे ठीक है सर कोई दिक्कत नहीं, आप बताइए भाई। एक बात बताओ, एक बात बताओ, अगर इनकी उम्र दस साल है, अगर इनकी उम्र दोस्तों दस साल है और इनकी बारह साल है, आप बोलेंगे ठीक है सर कोई दिक्कत नहीं है, आप इतने तक तो में क्या ही दिक्कत आएगा, ठीक है, दिक्कत अब आगे आएगी, ठीक है। गुड इवनिंग भाई, जय राजपूत मैम, ठीक है, संजय कुमार आर्मी, ठीक है, मीनाक्षी भाटी, नो प्रॉब्लम, ठीक है। आगे बताओ, एक बात बताओ, अगर मैंने बोला कि इनकी उम्र को, अगर इनकी उम्र को, ये इनकी वर्तमान आयु है, किसकी आयु दोस्तों, वर्तमान आयु है, ध्यान देना, मैंने कहा कि पांच साल बाद, पांच साल बाद, एक बात बताओ, पांच साल बाद मतलब कि दस में अगर हमने पांच जोड़ा तो ये तो हमारा पंद्रह हो जाएगा। उसके बाद बताइए पांच साल बाद अगर बारह में मैंने पांच जोड़ा तो ये हमारा कितना हो जाएगा, सत्रह साल जगह हो जाएगा। मतलब कि जो राम जी हैं अगर वो दस साल के हैं, पांच साल के बाद कितने साल के हो गए वो, पंद्रह साल के। हमारे जो श्याम जी हैं वो बारह साल के हैं बच्चे, और पांच साल के बाद कितने साल के हो गए दोस्तों, सत्रह साल के हो गए। आप बोलेंगे भाई ठीक है, यहां पर एक चीज है वो कॉमन है बच्चे, एक चीज कॉमन है, हाँ ठीक है, एक चीज कॉमन है बच्चों। आप बोलेंगे सर क्या कॉमन है यहां पर, मैं आपको बता दूं कि ये जो दस है और ये जो बारह है, मतलब कि दस और बारह साल का जो डिफरेंस है ये यहां पर भी दो आएगा, पंद्रह और सत्रह का जो डिफरेंस है दोस्तों ये यहां पर भी दो आएगा। आप बोले सर ये दो क्यों आ रहा है, एक बात बताओ बच्चे, मान लीजिए आपकी बहन है और आप हैं, ठीक है, मेरा भाई है या मैं हूं, तो मेरा भाई जो है अगर मैं आज पंद्रह साल का हूं, मेरा भाई बीस साल का है, ठीक है, तो आज के दस साल बाद मैं तो पच्चीस साल का होऊंगा, लेकिन वो भी तीस साल का होगा। कहने का मतलब कि हमारा जो डिफरेंस रहेगा बच्चे, जो ये डिफरेंस रहेगा हमारी एज में, राम के एज में, जो शाम के एज का डिफरेंस रहेगा, वो चाहे कितना साल भी आप बढ़ा दें या सालों को आप घटा दें, वो डिफरेंस हमारा सेम रहने वाला है हमेशा, ठीक है। सर हमने चार लोगों को शेयर किया <laughs> थैंक यू भाई यार, ठीक है, चलो डिफरेंस कॉमन, बिल्कुल बिल्कुल डिफरेंस कॉमन, ये तो चलो ठीक है एक तरीका। मैं आगे आता हूँ, थोड़ी थोड़ी चीजें हैं मैं आपको बता दूंगा, आप समझ लीजिए, फिर क्वेश्चन करेंगे और आराम से कर देंगे, ठीक है। थोड़ा सा इसमें एक्स और एक और बात बता दूं दोस्तों, यहाँ पर रेशियो मेथड से भी हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है, और कभी कभी हम इसको एक्स से भी सॉल्व करते हैं, मैं दोनों बता दूंगा, ठीक है, जरा समझिए आप ध्यान से। आप बोलेंगे ठीक है भैया इतना तो समझ में आ गया मुझे, इतना समझ में आया कि हमारे पास ये राम भाई हैं, ये श्याम भाई हैं, इनका एज मान लो आज दस साल है और इनका बारह साल है, ठीक है, और इनका जो डिफरेंस रहेगा वो हमेशा सेम रहेगा। कहने का मतलब है कि जो डिफरेंस है, जो डिफरेंस है वो सेम रहेगा इनकी आयु का, ठीक है। आप बोलेंगे ठीक है भैया, मुझे इतनी छोटी सी बात समझ में आ चुकी है। आगे आते हैं बच्चे, एक बात बताओ, मैं फिर से, मैं फिर से एक बात यहाँ पर लिखता हूं, वर्तमान, ठीक है, वर्तमान पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद, और यहां पर मैं लिख देता हूं पांच वर्ष पहले। आप बोलेंगे भैया आपने ऐसे क्यों लिख दिया, मैं बताता हूं ध्यान से। और यहां पर लिख देता हूं राम दोस्तों, और यहां पर लिख देता हूं, हाँ ठीक है, यहां पर लिख देता हूं श्याम। आप बोलेंगे भैया इतना आप क्यों लिख रहे हैं, मैं बता रहा हूं मैं क्यों लिख रहा हूं। मान लीजिए, मान लीजिए वर्तमान में राम की आयु, वर्तमान में राम की आयु कितनी है, चलो दस मान लेते हैं, ठीक है। आप बोले ठीक है भैया, और श्याम की आयु वर्तमान में पंद्रह है, मैं बोला ठीक है भाई। एक बात बताइए, पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद आयु कितनी हो जाएगी, दस में पांच जोड़ेंगे कितनी हो जाएगी भाई, पंद्रह हो जाएगी। आप बोलेंगे ठीक है भैया, और पांच वर्ष बाद बताइए कि पंद्रह में अगर मैं पांच जोड़ूं तो ये आयु कितनी हो जाएगी भाई, आप बोलेंगे भैया बीस की हो जाएगी। और इसमें अभी तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। वाह रे संजय कुमार आर्मी लवर, बहुत बढ़िया सर, ठीक है, गुड इवनिंग सर आपको भी। हाँ रिया पंडित जी ठीक है, सौम्या टेन। हाँ बच्चे, लेकिन हमें अभी इस पे ध्यान नहीं, जब मैं क्वेश्चन आपसे पूछूंगा ना तब आप बताइएगा, अभी समझिए, अभी फिलहाल समझिए। एक बात बताइए, दस वर्ष तो इनकी वर्तमान आयु है बच्चों, आप बोले ठीक है भाई, और पंद्रह वर्ष श्याम की वर्तमान आयु है, आप बोले ठीक है सर। पांच वर्ष बाद राम की वर्तमान आयु तो पंद्रह हो गई, और पांच वर्ष बाद जो श्याम जी की वर्तमान आयु पंद्रह हो गई, लेकिन यहां पर एक चीज कॉमन है। आप बोलेंगे भैया क्या कॉमन है, यहां पर दस और पांच में कितने का डिफरेंस है, पांच का, और यहां पर पंद्रह और बीस में कितने का डिफरेंस है, पांच का। कहने का मतलब है कि उनके बीच का डिफरेंस हमेशा सेम रहेगा, है ना। मेरे भाई हैं, अगर वो उनकी आयु बढ़ेगी तो मेरी भी तो बढ़ेगी, और उनकी घटेगी तो मेरी भी तो घटेगी, है ना। आगे बढ़ाओ, पांच वर्ष पहले का मतलब क्या है कि अगर वर्तमान में दस साल के हैं, पांच वर्ष पहले कितने के हो जाएंगे भाई, वो पांच साल के हो जाएंगे, ठीक है। कौन, राम की बात हो रही है। जब हम श्याम की बात करें बच्चे, एक बात बताओ, वर्तमान में वो पंद्रह साल के हैं और पांच साल पहले कितने के हो जाएंगे भाई, दस साल के हैं। अभी भी इनके बीच का जो डिफरेंस है वो पांच ही है क्या? आप बोलेंगे भैया बिल्कुल पांच है। कहने का मतलब चाहे मैं आयु को बढ़ा दूं, चाहे को मैं आयु को घटा दूं, हमारा जो डिफरेंस है वो सेम रहेगा। आप भैया बोलेंगे क्यों डिफरेंस सेम होता क्यों है? चलो ठीक है, ये तो मैंने बता दिया डिफरेंस सेम है, लेकिन डिफरेंस सेम क्यों होता है ये मैं अब बताऊंगा। ये मैं अब बताऊंगा कि हमारे रेशियो का क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है, हमारे रेशियो का इंपॉर्टेंस यहाँ पर क्या है। आप बोलेंगे भैया कैसे, अब देखते हैं भाई, यहां पर मैं राम भैया को लिख देता हूं, ठीक है, यहां पर मैं श्याम भैया को लिख देता हूं। आप बोलेंगे ठीक है सर, एक बात बताइए, मान लीजिए राम भैया की उम्र दस साल है और श्याम भैया की उम्र कितनी है भाई, पंद्रह साल है। आप बोलेंगे भैया कहने का मतलब है, कहने का मतलब है इनके आयु का रेशियो कितना है। अगर मैं काट दूं तो इनका रेशियो आएगा पांच दूनी के दस और पांच तिहाई पंद्रह, ठीक है, पांच दूनी के दस और पांच तिहाई पंद्रह। कहने का मतलब है इनका जो रेशियो है राम और श्याम की आयु का, राम और श्याम की आयु का जो रेशियो है वह दो रेशियो तीन। आप बोलेंगे ठीक है भैया, इतने में कोई दिक्कत नहीं है। एक बात बताओ, आपका फास्ट है क्या? एक्चुअली है तो नहीं <laughs> पिछली बार था, इस मैं थोड़ा सा बीमार हो गया था बीच में तो मैंने रखा नहीं, दवाइयाँ खा रहा हूँ ना तो मैं नहीं रखा, ठीक है चलो। लेकिन जिसका फास्ट भाई उसको तो हेड्स ऑफ, ठीक है। हम्म, दोनों का बादशाह सर, ओके। ध्यान, एक बात बताइए, आप बोलेंगे क्या भाई इतना समझ में आ गया। एक बात बताइए भाई, अगर मैं बोलूं चलो ठीक है, अगर ये रेशियो दिया ही है, रेशियो जब दिया है तो अगर यहाँ पर मैं 20 का मल्टीप्लाई करूं तो 20 दूनी कितना होता है, 40 हो जाएगा, और मैं यहाँ पर 20 का मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ पर 60 हो जाएगा, लेकिन कटने के बाद फिर से दो रेशियो तीन आ गया है ना बच्चे, फिर से दो रेशियो तीन आएगा। मतलब कि जब मैं बात करता हूं, जब मैं बात करता हूं आयु की, तो आयु का एक रेशियो होता है, वो जिस रेशियो में बढ़ेंगे वो रेशियो कभी बदलेगा नहीं, इनके बीच का डिफरेंस है बच्चे वो कभी बदलेगा नहीं। एक बात बताइए, मैं अगर थोड़ा पीछे कर लूं, मैं कहां पे कहाँ था, यहां था। एक बात बताइए, इनका जो रेशियो है 10 और 15 का रेशियो कितना है, इनका रेशियो है 2 का और इनका रेशियो है 3 का। बच्चे एक बात बताओ, जब मैं नीचे आता हूं तो 5 और तीन 15 और 5 चौके 20, ठीक है। आप बताओ, आप बोलेंगे भैया लेकिन एक बात बताओ, क्या इनके जो बीच का डिफरेंस है ये 2 से 3 हो रहा है तो 1 बढ़ रहा है, ये 3 से 4 हो रहा है तो 1 बढ़ रहा है, जो हमारा डिफरेंस है यहां पर भी सेम है, यहां से सेम है। कहने का मतलब है जो हमारे आयु हैं, जो हमारे आयु हैं उनका रेशियो हमेशा सेम होता है और उसी वजह से, उसी वजह से रेशियो की वजह से इनके बीच का जो डिफरेंस है वो हमेशा सेम रहेगा। इतना हो गया, जिनका भी फास्ट है भाई पानी नहीं पीते रहो, ठीक है, चलो ठीक है। आ, उमंग चौधरी जी मैं समझा नहीं यार, मुझे नहीं आती <laughs> आपने क्या लिखा है, लेकिन आप हिंदी में लिख दें तो मैं समझ जाऊंगा, ठीक है। इतना ठीक है, कोई दिक्कत? आप बोलेंगे कोई दिक्कत नहीं। थोड़ा सा एक पॉइंट और आगे बढ़ते हैं बच्चे, आप बोलेंगे ठीक है सर बढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारे राम भाई हैं और ये कौन है भाई, हमारे श्याम भाई हैं, ठीक है। मैं बोलता हूं बच्चे मान लो, मान लो कि जो हमारे राम हैं, जो हमारे राम की आयु श्याम की आयु की 3 गुनी है, जो राम की आयु है वो श्याम की आयु की 3 गुनी है। आयु कितनी गुनी है, 3 गुनी है। किसकी? राम की। किससे? श्याम से। अगर मैं श्याम को एक्स मानूंगा तो इनकी आयु कितनी हो जाएगी, 3 हो जाएगी। अगर मैंने श्याम की आयु को 1 माना है तो इनसे 3 गुना, मतलब कि 1 में 3 का गुणा करेंगे तो हमारा उत्तर कितना आएगा, 3 गुना। मेरे कहने का मतलब है कि राम और श्याम की आयु को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, लिखेंगे कैसे, 3 के 1, ठीक। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। थोड़ा सा समझेंगे बस, ज्यादा नहीं, 10 मिनट का है, अगर मैं 10 मिनट आपको बता दूंगा, उसके बाद आराम से क्वेश्चंस करेंगे, आराम आराम से प्रश्नों करेंगे और चल लेंगे, ठीक है। आप बोलेंगे ठीक है सर आगे बताइए। आप बोलेंगे भाई अगर राम की आयु श्याम की आयु की 5 गुनी है, मैं बोलूंगा भाई राम की आयु श्याम की आयु की 5 गुनी है, तो भाई श्याम की आयु अगर 1 होगी तो राम की आयु क्या 5 गुनी होगी? आप बोलेंगे भैया ये तो बहुत ईजी है, आप तो बहुत ईजी बता रहे हैं, जरा एक, एक, एक वाला बताओ कि अगर, अगर राम की आयु श्याम की आयु की 3/4 है, मैं लिखूं, लिख दूं यहां पर, जो राम की आयु है, जो बच्चे राम की आयु है ये क्या है, ये 3/4 है किसके, श्याम की आयु के।
श्याम की आयु के। आप बोलेंगे भैया हाँ ये थोड़ा सा मुझे दिखा है, ठीक है। आप बस इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका देखो, हमारे जो राम की आयु है, श्याम की आयु मान लो एक है, कितनी है भाई, एक है। श्याम की आयु कितनी है भाई, एक है, या फिर एक्स मान लो या तो एक मान लो। मैं एक बार एक भी मान लेता हूं और एक बार मैं दोस्तों एक्स भी मान लेता हूं, माफ करिएगा, सॉरी ध्यान दीजिएगा कि एक बात बताइए, आप बोलेंगे क्या जो हमारे राम की आयु है तीन बटे चार है, किससे, तीन बटे चार किससे भाई, श्याम की आयु से। श्याम की आयु एक है, अगर एक में मैं तीन बटे चार का गुणा करूं तो हमारा तीन बटे चार ही आएगा। और अगर श्याम की आयु एक्स है तो राम की आयु कितनी हो जाएगी बच्चे, तीन बटे चार एक्स। अगर इतना आपको समझ में आ चुका है तो बहुत ही बढ़िया, ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया। उमंग ओचे फोर वन फोर। हाँ भाई मैं एक बात बता रहा हूँ, मैं थोड़ा सा मुझे समझाने दो, फिर धीरे धीरे मैं जब क्वेश्चंस पे आऊंगा ना, आप देखिए क्वेश्चंस बहुत अच्छे लेवल के हैं, मतलब बहुत अच्छे नहीं, reasoning में जिस लेवल तक के क्वेश्चंस आ सकते हैं मैंने वो लिए हैं, ठीक है। अच्छे क्वेश्चन भी अगर होगा, मुझे लगेगा कि कुछ बच गया है तो मैं कल भी उसको करा दूंगा, ठीक है। चलिए इतना हो गया भाई, अब आगे आते हैं भाई। आप बोले ठीक है सर अभी भी कुछ बचा है, मैं बोला अभी एक छोटी सी बात बची है, उसके बाद हमारा कंफर्म हो जाएगा। चलो आगे आते हैं। ये हमारे <clears throat> ए हैं और कौन है भाई, बी हैं, ठीक है, बी। और मैं इस ए और बी की जगह पर कुछ भी ले सकता हूं, राम, श्याम, सीता, गीता, सब कुछ ले सकता हूं, ठीक है। चलो आप ए हैं भैया और ये बी है भैया। आप बोलेंगे ठीक है भैया, मान लो कि इनकी वर्तमान आयु कितनी है, इनकी भाई वर्तमान आयु कितनी है, इनकी वर्तमान आयु का रेशियो पांच रेशियो तीन है। कितना है भाई, पांच रेशियो तीन है। अब आप बोलेंगे भैया क्या, मैं बोला कि पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद, ध्यान देना बच्चे, पांच वर्ष बाद अगर इनका रेशियो कितना हो गया, मैं मान रहा हूं, मैं मान रहा हूं कि इनका रेशियो चलो छह रेशियो पांच हो गया, कितना हो गया, छह रेशियो पांच हो गया। आप बोलेंगे भैया एक बात बताओ, मैंने बोला क्या, हमारे पांच वर्ष बाद जब छह रेशियो पांच हो गया तो क्या हम इसको दो मेथड से कर सकते हैं? मैं बोला कैसे भाई, एक बात बताओ, जब यहां पर इनका रेशियो, इनके रेशियो का अंतर कितना है, दो है, और यहां पर इनके रेशियो का अंतर कितना है, एक है, तो पहले हम क्या करेंगे, अंतर सेम करेंगे, अंतर को सेम करेंगे। जब यहां दो है और यहां एक है तो हम इस दो का गुणा बच्चे अगर इस एक में कर दें, इस दो का गुणा इस एक में कर दें, सॉरी दो का गुणा अगर मैं इस एक में कर दूं, थोड़ा सा मैं मिटा के लिख देता हूं आपको अच्छा दिखेगा, ठीक है। चलो अगर मैं इस दो का गुणा बच्चे इस एक में कर दूं, कहने का मतलब है कि दो का गुणा मुझे छह में करना पड़ेगा बारह, दो का गुणा मुझे पांच में करना पड़ेगा दस। आप बोलेंगे भैया अब अब भाई बारह और दस का अंतर कितना है, दो है, पांच और तीन का अंतर है दो है, दो अंतर अंतर हमारा क्या है, सेम है। अब एक बात बताइए, आप बोलेंगे क्या भाई, अब एक बात बताइए कि जब मैं तीन से दस को देखूंगा तो मैं सात को देख रहा हूं, सात का रेशियो है और सात का रेशियो कितना है, पांच वर्ष, सात का रेशियो कितना है, पांच वर्ष। तो एक वर्ष का रेशियो कितना होगा, एक वर्ष का रेशियो कितना होगा, पांच बटे सात। ये थोड़ा सा अजीब सा आ गया, आपको थोड़ा लगा, लेकिन समझाने समझाने का मतलब समझिए, पर्पस समझिए मेरा क्यों बता रहा हूं, ठीक है। अंकुश अंकुश जी सर देखिए ऐसा नहीं लिखते सर, ठीक है, वो भी किसी की बहन बेटी है ना, आप भी समझिए, फ्रेंड बोलिए अच्छा लगेगा, आप ऐसे लिखेंगे तो ठीक नहीं है ना सर कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, देखिए मेंटेन करिए, आप आप हैं, आप आप जैसा रिस्पेक्ट करेंगे उस वैसा रिस्पेक्ट पाएंगे सर। आप अभी बड़े हो रहे हैं तो धीरे धीरे अगर आप अभी से रिस्पेक्ट करेंगे तो बहुत अच्छा रिस्पेक्ट पाएंगे आगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं भाई, इतना आपको समझ में आ चुका है दोस्तों, आगे बताते हैं। आपने बोला सर आप तो इसको रेशियो मेथड से भी कर सकते हैं। हाँ भाई मैं इसको रेशियो मेथड से भी कर सकता, रेशियो मेथड से मैंने किया ही। मैं एक बार जरा ए और बी को एक्स वाले मेथड से कर देता हूँ, ठीक है। मैंने कितना लिया था, आ, मैंने लिया था फाइव थ्री और सिक्स फाइव, ठीक है। ध्यान देना, अगर मैं इसको फाइव थ्री ले लूँ, इनको क्या ले लूँ फाइव थ्री और इनको सिक्स फाइव ले लूँ, और कितने साल के बाद, पाँच साल के बाद, पाँच वर्ष के बाद, यही तो मैंने बताया था। बच्चों एक बात बताओ कि हमारे रेशियो का अपना कोई, मुझे पता है थोड़ा सा बोरिंग हो रहा है, काफ़ी लोग और लगते हैं कि अरे यार ये क्या हो गया, बहुत आराम से पढ़ा रहे हैं सर, या फिर बोरिंग लग रहा है। थोड़ा सा समझाने दो, थोड़ा समझ लो आप, आगे बढ़ेंगे बहुत अच्छे प्रश्नों पे, ठीक है। चलो दो मिनट लगेगा मात्र। बच्चों यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर तीन है। आप बोलेंगे ठीक है सर एक बात बताइए, क्या पाँच और तीन अपनी कोई वैल्यू है उसके पास इंडिविजुअल? आप बोलेंगे भैया कोई वैल्यू नहीं है, तो मैं पाँच और तीन को एक्स लिख सकता हूँ, पाँच एक्स और तीन एक्स। आप बोलेंगे हाँ भैया लिख तो सकते हैं। पांच वर्ष बाद, कहने का मतलब है बच्चे कि पांच एक्स प्लस पांच, पांच वर्ष बाद, और ये तीन एक्स प्लस पांच, पांच वर्ष बाद इनकी आयु का रेशियो कितना है बच्चे, छह बटे पांच। और आप जब x की वैल्यू निकालोगे तो जो हमारा सात बटे पांच आया है, हमारे यहाँ पर भी सात बटे पांच आ जाएगा, ठीक है। इतना आप समझ चुके हैं, ठीक है। हाँ बिल्कुल भाई पढ़ाई करो आप, बिल्कुल। देखो आप पढ़ने आए हैं सर, आप यहाँ पे अपना देखो मम्मी का पैसा, इंटर माँ बाप का पैसा वो दे रहे हैं, अपना टाइम दे रहे हैं जो कि सबसे कीमती है, दिमाग लगा रहे हैं वो कीमती है, ऊपर से लिख भी क्या मतलब है। आप आए हैं पढ़िए और खुश होके जाइए एकदम, ठीक है। मुझे भी खुश अच्छा लगे, आप भी वो करेंगे, चाहे जितने भी, मुझे पता है कम लोग देख रहे हैं, लेकिन एक दिन देखेंगे बहुत ज़्यादा लोग, लेकिन जितने लोग भी देख रहे हैं बच्चे ना, बहुत ईमानदारी के साथ देखो दोस्त, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, इतना हो गया। प्रीति प्रजापति, अरे तबीयत है, अरे कोई नहीं भाई, थोड़ा ध्यान दो, इसमें पानी, इसमें गर्मी थोड़ा ज़्यादा है तो डिहाइड्रेशन, आप लोग ज़्यादा पानी पीजिए अच्छे से, ठीक है। हो सके तो ज़्यादातर कार्बोहाइड्रेट्स खाइए, अच्छा लगेगा, शक्कर पीजिए, पानी पीजिए, और नींबू वगैरह मत खाइएगा आप लोग, ध्यान दो। आ, ये हो गया बच्चों, चलो आगे आते हैं, प्रश्न पे आते हैं, धीरे धीरे प्रश्नों को करेंगे, समझेंगे कि हम क्या कह रहे हैं, जो जो सर ने बताया उसको इस्तेमाल कैसे किया जा रहा है, ठीक है। चलो प्रश्न नंबर एक पे आते हैं, चलो आगे ध्यान दो। चलो क्या बोल रहे हैं भैया, हम्म बच्चों एक बात सुनो, आप बोलेंगे क्या बात हमारी, पहले देखो दिख रहा है, चलो बच्चों ठीक है, बहुत बढ़िया। क्या बोल रहा है कि नरेश की आयु, अब प्रश्न आपके सामने है, आप फटाफट करिए, ठीक है। हाँ क्लास में फौजी फौजी बिल्कुल भाई, आप तो बिल्कुल आते हो भाई, मैं कहाँ बोल रहा हूँ, उमंग चौधरी जी ठीक है। क्या बोल रहे हैं कि नरेश की आयु उसके भाई की आयु के दुगने से चार वर्ष कम है। एक बात बताइए बच्चे, जैसे मैंने बताया कि जो नरेश की आयु है, पहले ही मैंने थोड़ा ठीक ठीक क्वेश्चन डाल दिया, लेकिन ठीक है आगे और भी सिंपल क्वेश्चन हैं, मिल जाएंगे आपको, ठीक है। जो हमारे नरेश की आयु है उसके भाई की आयु के दुगने से चार कम है। हाँ मुझे बताओ, मुझे पहले बताओ बच्चे, अगर मैं नरेश के भैया को बोल दूं कि जो हमारे नरेश के भाई हैं, हमारे जो नरेश हैं एक तो ठीक है, और ये कौन हो जाएगा, नरेश के भाई, नरेश के भाई, आप इतना समझ लिए, ठीक है। थोड़ा आराम आराम से ही चल रहा हूँ मैं बच्चे, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा बहुत फास्ट नहीं, क्योंकि थोड़ा सा अंदर से वो हूँ, सिख हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नरेश की आयु उनके भाई की आयु के दुगने से, मान लीजिए कि उनके भाई की आयु एक्स है, कितनी भाई, एक्स है। आप बोलेंगे भैया एक्स क्यों है, और भी तो कुछ ले सकते हैं, कुछ भी ले लो, यहाँ पर एक्स ले लो, Y Z P A B, मतलब पूरा ए से जेड कुछ भी आप रख सकते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया।
आ, मैं एक्चुअली दवा खाया हूँ, ठीक है, सही है, लेकिन थोड़ा सा लो है, ठीक है। भाई की आयु उसके दुगने से चार वर्ष कम है। एक बात बताइए भाई, अगर नरेश की बात करें, अगर हम कहते हैं नरेश की आयु, अच्छा हम नरेश की बात करें तो पहली बात कि भाई के आयु से दुगनी, दुगनी मतलब कि दो एक्स आ जाएगा यहाँ पे बच्चे। जब यहाँ पर एक्स है, जब यहाँ पर क्या है भाई एक्स है, जब हम यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर हमारा उत्तर कितना हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा। दुगना हो रहा है तो दो एक्स हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कितना हो रहा है, दुगना हो रहा है। आप बोलेंगे ठीक है, इतना तो एकदम समझ में आ चुका है परफेक्टली कि आयु से चार वर्ष कम है, दुगना तो है लेकिन दुगने से भी कितना कम है, चार वर्ष कम है। कितना कम है भाई, चार वर्ष कम है। तो आप बताइए कि नरेश की आयु का समीकरण क्या होगा। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, मुझे पता है बहुत लोग का आंसर आ चुका होगा, ठीक है। व्हाइट में सही नहीं दिख रहा है यार, व्हाइट है, चलो ठीक है, मैं अगली बार से वो कर दूंगा, ठीक है, बोलूंगा कि भाई व्हाइट में मत बनाओ, ब्लैक में बनाओ, ठीक है। चलो मैं थोड़ा उसको नीचे कर दूं, ठीक है। नरेश को मैंने लिया है दोस्तों, यहाँ पर नरेश के भाई को लिया है दोस्तों, यहाँ पर एक्स है और नरेश के भाई की आयु की दुगनी है, ठीक है, दो एक्स लिखा और उसमें से मैंने चार एक्स चार माइनस कर दिया। कहने का मतलब है, कहने का मतलब है बच्चे, चार माइनस करने के बाद मेरा कौन सा समीकरण बन रहा है, हमारा ये वाला समीकरण बन रहा है, जिनका भी ऑप्शन डी है बहुत अच्छे समीकरण बन रहा है। मतलब कि हमें किसका पूछा है, हमें नरेश का पूछा, तो नरेश का समीकरण क्या बन रहा है हमारे पास, ये डी वाला समीकरण बन रहा है, ठीक है दोस्तों, पहले का डी, जिनका भी डी है बहुत शानदार, बहुत अच्छे। अभी तो क्या है ये वाला प्रश्न थोड़े से सिंपल सिंपल है, थोड़ा थोड़ा चीजें मैं आराम आराम से बता रहा हूँ, लेकिन मैं चीजें अच्छे से भी बताऊंगा, ठीक है, इतना आपको समझ में आ चुका है। चलो अगले पे आते हैं भाई, धीरे धीरे जब चीजें बढ़ेंगी ना बच्चे, आप देख पाओगे कि बहुत अच्छे से हो रहा है, ठीक है। चलो हम्म, क्या कह रहे बच्चे कि शान पचपन वर्ष का है, शान कितने वर्ष का है भाई, पचपन वर्ष का है। साथियां शान से पांच वर्ष छोटी है और बालन छह वर्ष बड़ा है, ठीक है बच्चों, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर एक आयु आपको मानना है और धीरे धीरे चीजों का कर देना, ठीक है। प्रीति प्रजापति दी, मीनाक्षी गाडिया बहुत अच्छे मैम, ठीक है, हाँ मीनाक्षी गाडिया डी डी, ठीक ठीक ठीक, मीनाक्षी भाट, मीनाक्षी भाटी, अच्छा दो लोग हैं, ओके ओके ठीक है, हाँ सॉरी मैं कंफ्यूज हो गया। चलो एक बात बताओ, आप बोलेंगे क्या सर, बात ये बताना है आपको बच्चे कि बात ये बताना है कि जो शान है वो पचपन वर्ष का है, आप बोलेंगे ठीक सर पचपन वर्ष का है, और साथिया शान से पांच वर्ष छोटी है। अगर मैंने यहाँ पर बच्चे शान रख दिया, ठीक है, तो शान की आयु कितनी है भाई, शान की आयु तो हमारी पचपन वर्ष है, ठीक है। साथिया क्या बोल रही है कि पचपन, शान से कितना वर्ष छोटी है, पांच वर्ष छोटी है, तो सा, साथिया कितने की हो गई दोस्तों, साथियां कितने की हो गई, आप बताएंगे भैया साथियां तो बहुत ईजी है, साथियां भाई पचास साल की हो गई, ठीक, कोई दिक्कत, आप बोलेंगे भैया कोई दिक्कत नहीं है। और बालन से छह वर्ष बड़ा, अच्छा और बालन छह वर्ष बड़ी है, ठीक है, बड़ी आएगा, बड़ा लिख दिया यहाँ पे। और बालन से क्या है भाई, छह वर्ष बड़ी है। जब ये बालन से छह वर्ष बड़ी है कौन, साथियां, तो बालन इससे छह वर्ष कैसा होगा भाई, बालन इससे छह वर्ष छोटा होगा। कहने का मतलब बालन कितने साल के हो गए भाई, बालन चौवालीस साल के हो गए। आगे क्या बोल रहा है, बालन का भाई, छोटा भाई देवन, देवन हाँ, जो कि सात वर्ष छोटा है, और जो बालन का भाई है, जो बालन का दोस्तों भाई है, ये इस बालन से भी कितने वर्ष छोटा है, देवन, जो हमारा देवन है, इस बालन से कितने वर्ष छोटा है दोस्तों? सात वर्ष। कहने का मतलब है कि इस चौवालीस में भी सात घटाऊंगा तो मैं कितने पे आ जाऊंगा दोस्तों? मैं कितने पे आ जाऊंगा? मैं आऊंगा सैंतीस साल पे। कितने पे आ जाऊंगा? सैंतीस साल पे। अब क्या पूछा हमें क्वेश्चन दोस्तों कि देवन और शान के बीच की आयु का अंतर क्या है? शान भाई का कितना है? पचपन। देवन भाई का कितना आ रहा है? Thirty seven. आप मुझे बताइए बच्चे, आप मुझे बताइए कि अगर मैं पचपन में से, अगर मैं पचपन में से थर्टी सेवन का माइनस कर दूं तो यहां पर आएगा हमारा आठ, यहां पर आएगा एक। कहने का मतलब कि हमारा उत्तर कितना आएगा? अट्ठारह वर्ष। ठीक, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? इस क्लास को दो बजे से करिए, ठीक है, मैं कोशिश करूंगा, मैं आ, पूछ लूंगा एक बार, लेकिन दो बजे से ना थोड़ा दस मिनट लेट हो जाएगा। वैसे मैं पूछूंगा कि सर ये दो बजे से हो सकती है क्या, ठीक है। Thirty seven is the answer दोस्तों, थर्टी सेवन, मेरा तो अठारह वर्ष आ रहा है, मेरा तो अठारह वर्ष आ रहा है भाई। ध्यान दो आप, देवन और शान के बीच की आयु का अंतर पूछा उन्होंने, मतलब कि शान का पचपन वर्ष है, देवन का सैंतीस वर्ष है। जैसे हम पचपन में सैंतीस घटाएंगे हमारा उत्तर अट्ठारह आ जाएगा। वैसे मैं दो बजे एक बार क्लास को कर दूंगा। एक्चुअली करने का मतलब है कि और भी टीचर्स होते हैं यार, उनकी भी क्लास चलती है, but I try, I try my best. Okay done. इतना आप अभी फिलहाल समझिए सर, ये सब बात थोड़ा बाद में, ठीक है। एटीन प्रीति प्रजापति ठीक है भाई, एटीन बहुत अच्छे। सेकंड क्वेश्चन आपका हो चुका है, गुड गुड पूजा मैम बहुत अच्छे, प्रिया पांडे, हेमंत कुमार डन। आगे देखते हैं, अभी थोड़े प्रश्न ठीक ही ठीक है, दूसरे या तीसरे चौथे के बाद थोड़े से अच्छे प्रश्न आ जाएंगे, तो आप थोड़ा सा थोड़ा रुकिए और आगे ध्यान दीजिए। चलिए भाई क्या कह रहे हैं, हम्म ठीक, हाँ बहुत बढ़िया। आप बोलेंगे भैया ये तो हमारे पास औसत का प्रश्न है, ये हमारे पास प्रश्न जो प्रश्न है ये तो औसत का है। तो आपको बता दूं कि जब हम reasoning कर रहे हैं, reasoning में वैसे ये है मैथ का क्वेश्चन, लेकिन ये प्रश्न हमारे आरपीएफ के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, इसलिए मैंने इसको लिया है, ठीक है। अच्छा प्रश्न है, आप देखिएगा दूसरे का बहुत अच्छे प्रजापति मैम, उमंग जाई भाई, ठीक है डन, हाँ ओके। एक बात बताइए बच्चे, आप बोलें क्या सर हमें क्या बताना है? हम बोले कि एक कक्षा में 19 लड़कों की औसत आयु कितनी है? 21 वर्ष। मैंने क्या बोला कि हमारे पास लड़के कितने हैं, हमारे पास लड़के कितने हैं भाई? 19। लड़के कितने हैं? 19, और उनकी औसत आयु कितनी है भाई? 21 वर्ष है। आप बोले ठीक है सर, आप एक बात है कि टोटल आयु कितनी हो गई? अगर मैं टोटल आयु निकाल दूं यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पर टोटल आयु मतलब कि 19 में 21 का गुणा कर दूं तो मैं कितना करूंगा भाई? 19 में 21 का गुणा करके देखो, एक नवा नौ, एक एक कम एक, दो नवा अट्ठारह और दो एक कम दो और एक तीन, कितना आता है भाई? यहाँ पर आएगा 399। कितना आ जाएगा भाई हमारा? 399। आप बोलेंगे भैया इतना में तो कोई दिक्कत नहीं है, मुझे आगे बताइए। यदि शिक्षक की आयु को सम्मिलित कर दिया जाए, भाई एक बात बताओ, अगर पहले हमारे पास कितने स्टूडेंट थे? 19 लोग, अब एक टीचर भी जुड़ गया, आप कितने हो गए भाई? 20 लोग हो गए। आप बोलेंगे ठीक है भी आगे बताओ, तो उनकी आयु का औसत कितना हो जाता है? 22 हो जाता है। कितना हो जाता है? 22 हो जाता है। और आपको पता है कि 22 दूनी कितना होता है? 44 होता है। कितना होता है? 44, मतलब कि 44 और एक जीरो यहाँ पर, तो एक जीरो मैंने लगा दिया। अब क्या बोल रहा है भाई, तो शिक्षक की आयु पूछा है, पहले कितनी थी जब शिक्षक नहीं थे तो आयु हमारी 399 थी, शिक्षक के आने के बाद हमारी आयु कितनी होगी बच्चे? 440 हो गई। जब 440 में से बच्चों, जब 440 में से ध्यान दीजिए, 440 में से अगर मैं 399 में घटा दूं, 399 को घटा दूं, मेरा उत्तर कितना आता है? 40, सॉरी मेरा उत्तर कितना दोस्तों, आंसर बताओ सब लोग तो। चलो ठीक है, तीन सौ निन्यानवे जैसे घटाऊंगा मेरा आंसर आएगा यहाँ पे तीन चार, ये आएगा फोर्टी और वन, ठीक है, और यहाँ पर तीन में से गया जीरो। जिनका भी उत्तर तो फोर्टी वन है, बहुत शानदार आंसर, बहुत ईजिली हम लोग निकाल दिया, ठीक है, बहुत आराम से हम लोगों ने फोर्टी वन निकाल दिया। फोर्टी नहीं, हाँ चार सौ चालीस, ठीक है, फोर्टी वन, प्रिया पांडे नहीं मैम, चालीस नहीं, चार इकतालीस, प्रिया पांडे मैम ध्यान से, इसलिए ध्यान से क्योंकि ये क्वेश्चन मुझे लगा था कि थोड़ा ट्रिकी है और थोड़ा बढ़िया है, इसलिए मैंने इसलिए डाला, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, फोर्टी वन में मनोज मिर्धा, ठीक है भाई, हेमंत कुमार बहुत अच्छे सर, हर्ष गुप्ता बहुत अच्छे सर, टाइम तो सही है, ठीक है, ठीक, आदिवासी बॉयज डन, बहुत अच्छे आदिवासी बॉयज सर, ठीक है। बैक भाई एक बात बताओ, आपको इसमें कोई दिक्कत है? आप बोलेंगे सर अभी तक कोई दिक्कत नहीं और अभी तक बहुत तगड़े प्रश्न भी नहीं मिले, आप बोलेंगे ऐसा, लेकिन अब धीरे धीरे प्रश्न हमारे तगड़े मिलेंगे। चलिए आइए आइए अब धीरे धीरे, ठीक है। मेरे कहने का मतलब है कि ये जो प्रश्न है बच्चे, ये जो चौथा प्रश्न है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्योंकि आपको ये सिर्फ reasoning में ही नहीं, आपको ये मैथ में भी दिख जाएगा और सेम यही कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन आपको मैथ में दिख जाएंगे। इतना कोई दिक्कत है? आप बोलेंगे भाई इतने मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तो चलो भाई इसको सॉल्व करते हैं। आप बोलेंगे चलो भैया ठीक है सॉल्व करते हैं। विकास और सुजीत की जो वर्तमान आयु है पांच और चार, उनकी आयु का रेशियो कितना है? पांच और चार है, ठीक है। तीन वर्ष के बाद उनकी आयु का अनुपात कितना हो गया भाई? ग्यारह और नौ, ठीक है। तो सुजीत की वर्तमान आयु कितने वर्ष की है? एक बात बताइए, मैं इसको दो तरीके से बताऊंगा। पहला तरीका तो है हमारा रेशियो मेथड से है, चलो ठीक है, नहीं पहला एक्स के मेथड से है, एक्स वाला थोड़ा बड़ा है ना तो इसको थोड़ा पहले बता दूंगा, ठीक है। पहला तरीका है हमारा एक्स का मेथड और दूसरा तरीका है हमारा भाई रेशियो मेथड। दोनों तरीके से मैं आपको बता दूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपने जो भी किया ठीक किया, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। तो सबसे पहले एक्स का मेथड देखते हैं। थोड़ा सा लेंदी मेथड होता है एक्स का, लेकिन एक्स से हमारे आंसर एकदम एक्यूरेट आते हैं, ठीक है, ओके। हाँ हाँ, फौजी फौजी नहीं, नहीं करेंगे चेंज भाई, कोई दिक्कत नहीं है, आप थोड़ा सा थोड़ा सा दिक्कत झेल लो, कोई दिक्कत नहीं यार, हो जाएगा। चलो मैं इसको यहाँ कर दूँ पहले, चलो भाई फटाफट करो इसको। आप बोलेंगे क्या करना है भाई? एक बात विकास और सुजीत, पहले मैं लिख देता हूं यहाँ पर विकास को वी और सुजीत को लिख देता हूं एस, ठीक है, कि वर्तमान आयु कम से कम कितना है भाई? विकास का पांच है और सुजीत का कितना है? चार है। अगर मैं दोनों में अगर एक्स लगा दूं, आपने भैया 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 मैंने एक्स क्यों लगाया? हमारे जो रेशियो का अपना कोई वैल्यू नहीं होता, हम लोग जो उसे वैल्यू दे देंगे वो वही बन जाएगा। अगर मैंने इस एक्स में चार रख दिया तो बीस हो जाएगा, इस एक्स में भी चार रखूंगा तो सोलह हो जाएगा, अगर मैं इस एक्स में पांच रख दिया तो पच्चीस हो जाएगा, यहाँ पर मैंने पांच रख दिया तो ये बीस हो जाएगा। समझ में आया आपको बच्चों? आगे आते हैं। वर्तमान आयु कितनी है? पांच और चार, ठीक है, ठीक है। तीन वर्ष के बाद, तीन वर्ष के बाद, कितने वर्ष के बाद भाई? तीन वर्ष के बाद, ठीक है, तीन वर्ष मैं यहां पे लिखता हूं बाद, आयु कितनी हो जा रही है? तीन वर्ष बाद आयु कितनी हो जा रही है भाई? ग्यारह और नौ, ग्यारह और नौ। सबसे पहले इसको मैं रेशियो मेथड से तो करूंगा ही करूंगा, साथ ही साथ पहले एक्स वाले मेथड से कर देता हूं। जरा आप देखिए तो ध्यान से देखिएगा, क्या बोल रहा है कि पांच वर्ष तो हमारी आयु थी, पांच एक्स सुजीत के सॉरी विकास की आयु पांच वर्ष थी, और कितने साल बाद? तीन वर्ष बाद। साथ ही साथ यहां पर सुजीत की आयु कितनी है? चार एक्स, और इसकी भी आयु कितने बच्चे? तीन साल बाद। अब इनका रेशियो कितना दिया है बच्चे? इनका रेशियो ग्यारह रेशियो नौ दिया है। आप बोलेंगे भैया ये तो बहुत बड़ा हो जाएगा सॉल्व करने में, कुछ बड़ा नहीं होता, एक बार आप करना शुरू कर देंगे ना बच्चे तो बहुत आराम से हो जाएगा, ठीक है। चलो आराम से सब लोग सेशन शेयर कर देंगे भाई, फटाफट करो, जल्दी करो, अभी के अभी एक बात बताओ, एक बात तो आप बोलें क्या, चलो करो जरा, तो नौ पचे पैंतालीस एक्स, ठीक है, आप बोलेंगे ठीक है भैया। नौ तरीक सत्ताईस भाई हो जाएगा, आप बोलेंगे ठीक है भैया। आगे बताओ, ग्यारह चौक चौवालीस एक्स, आप बोलेंगे ठीक है भैया, और ग्यारह तिया तैंतीस, आप बोलेंगे ठीक है भैया, इतने में तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर पैंतालीस एक्स है, यहाँ पर चौवालीस एक्स है, जब चौवालीस एक्स पैंतालीस एक्स के बाद आएगा तो क्या बचेगा भाई, पैंतालीस एक्स माइनस चौवालीस एक्स, ठीक है। और यहाँ पर क्या बचेगा बच्चे, यहाँ पर जब तैंतीस है, तैंतीस में से प्लस सत्ताईस जाएगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पर माइनस सत्ताईस, ठीक। आप बोलेंगे भैया कोई दिक्कत नहीं है, इस पैंतालीस में से चौवालीस गया, हमारा क्या बचेगा, सिर्फ एक्स बचेगा। इस तैंतीस में से सत्ताईस गया, उत्तर कितना आएगा, छह आएगा। कहने का मतलब है जो हमारे एक्स की वैल्यू है, जो हमारे एक्स की वैल्यू है कितने साल है, छह वर्ष है। तो सुजीत की वर्तमान आयु कितनी है, सुजीत भाई की वर्तमान आयु है कितनी, चार एक्स। कितनी है भाई सुजीत की जो वर्तमान आयु कितनी है, चार एक्स। तो चार तो दिया ही है और एक्स की वैल्यू हमने छह निकाला है, छह और चौके कितना होगा भाई, चौबीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चौबीस। कोई दिक्कत, जिनका भी ऑप्शन चौबीस है, शानदार जबरदस्त बहुत बढ़िया। इतना तो आपको समझ में आ चुका है बच्चों। आप बोलेंगे ठीक है सर बिल्कुल आ गया है। सत्ताईस कैसे आ रहा है, डी कैसे आ रहा है भाई? वर्तमान आयु पूछा बच्चों, ध्यान दो, वर्तमान आयु का रेशियो पांच और चार है। ये जो है ये तीन वर्ष बाद है, आप तीन वर्ष बाद नहीं निकालना है। देखो छोटी मोटी मिस्टेक कैसे आ रही है। विकास तीस कैसे आया दोस्त, रिया तीस कैसे आ रहा है बच्चों, चौबीस आएगा ना। बताओ वर्तमान, ध्यान दो छोटी मोटी चीजें बच्चों, पता है ये जो छोटी मोटी मिस्टेक्स होते हैं ना, आप पूरा कैलकुलेशन कर लेंगे, सब सॉल्व कर लेंगे, सब कर लेंगे, उसके बाद जब आपका नंबर नहीं आएगा तो क्या मतलब है यार। ध्यान दो थोड़ा सा, इत्तू सा, इतना ध्यान देना बस। <laughs> ठीक है चलो दोबारा समझाओ सर, दोबारा बता दो संजय कुमार आर्मी लवर, कोई दिक्कत नहीं सर। एक बात बताओ, आप बोलेंगे क्या सर, विकास और क्या नाम है सुजीत, विकास और सुजीत भाई हमारे पास हैं, उनकी आयु का रेशियो पांच एक्स और चार एक्स है, मतलब कि पांच एक्स और चार एक्स पहले दे दिया है, ठीक है। तीन वर्ष के बाद, तीन वर्ष के बाद उनका रेशियो कितना हो जाता है, ग्यारह और नौ हो जाता है। आप बोलेंगे भैया लेकिन तीन वर्ष जोड़ेंगे कैसे, तीन वर्ष हम जोड़ेंगे इस वर्तमान आयु में, पांच एक्स में हमने तीन जोड़ा, चार एक्स में हमने तीन जोड़ा, तब आ जाके हमारा कितना हो रहा है रेशियो, ग्यारह रेशियो तीन आ रहा है। कितना आ रहा है बच्चे, ग्यारह रेशियो तीन आ रहा है, ग्यारह रेशियो तीन आ रहा है। आप बोलेंगे ठीक है सर, इस नौ का गुणा इस ऊपर वाले में कर दो, इस ग्यारह का गुणा इस नीचे वाले में कर दो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हमारा आएगा ये। आप बोलेंगे ठीक है भैया इतना समझ में आया। इस पैंतालीस एक्स में चौवालीस एक्स आप माइनस करेंगे तो हमारे पास सिर्फ एक्स बचेगा। इस तैंतीस एक्स में जब प्लस सत्ताईस है इधर आएगा तो माइनस सत्ताईस कर देंगे बच्चे, हमारा उत्तर कितना आएगा छह। एक्स की वैल्यू हमने छह निकाली और हमें एक्स की वैल्यू यहां पर रखेंगे अगर हम छह, तो आप बताओ चार छह कितना आएगा, चौबीस। आराम से हमारा सॉल्व हो चुका है। लेकिन नेटवर्क इशू हो रहा है मेरी तरफ से, सॉरी यार, मेरी तरफ से तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इतना समझ में आ गया बच्चों, जरा मैं आगे करता हूं, मैं आगे बढ़ता हूं और आपको समझा देता हूं रेशियो मेथड से। ये आपको समझ में आ चुका है, एक बार रेशियो मेथड भी ले लेते हैं, ठीक है। आ, नाम क्या है, विकास सुजीत पांच चार। एक मिनट बच्चे, बस एक मिनट। यहाँ पर विकास भाई हैं, यहाँ पर सुजीत भाई हैं, यहाँ पर पांच है और यहाँ पर चार रेशियो है, और तीन साल बाद, तीन वर्ष बाद, ठीक है, ध्यान दो, रेशियो मेथड भी देख लो भाई, तीन वर्ष बाद कितना हो जाता है, ग्यारह नौ कितना हो जाता है, ग्यारह और नौ हो जाता है। आप बोलेंगे ठीक है भैया एक बात बताओ, आप बोलेंगे मैं बोला क्या बात बताना भाई, मैंने आपको जब शुरू में समझाया था तभी बताया था बच्चे कि इनके आयु का जो, इनके आयु का जो डिफरेंस है <clears throat> इनके आयु का जो डिफरेंस है ये तो एक है, इनके आयु का डिफरेंस कितना है, दो है। आप बोलेंगे सर यहां पर तो आयु का डिफरेंस दो आ रहा है और यहां पर डिफरेंस एक आ रहा है, मतलब कुछ ना कुछ तो गड़बड़ आ रहा है। मैं बोला ठीक है भाई गड़बड़ सही करो, गड़बड़ सही करो। जब यहां पर दो है तो यहां पर भी दो होना चाहिए, जब यहां दो नहीं है तो इस दो का मल्टीप्लाई यहां पर कर दो ना बच्चे। जैसे आप दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो इस पांच में भी दो का मल्टीप्लाई होगा, कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा भाई, दस हो जाएगा। इस चार में भी दो का मल्टीप्लाई होगा, कितना होगा बच्चे, ये आठ हो जाएगा। ये दस से क्या हो रहा है, ग्यारह हो रहा है, ये आठ से कितना हो रहा है, नौ हो रहा है। कहने का मतलब कितना बढ़ रहा है, आप बोलेंगे सर एक बढ़ रहा है, मैं तो बोल रहा हूं भाई एक नहीं बढ़ रहा है, वो एक नहीं, कितना बढ़ रहा है वो तीन बढ़ रहा है। कितना बढ़ रहा है भाई वो तीन बढ़ रहा है। कितना बढ़ रहा है, तीन। आप बोलेंगे ठीक है सर जब एक ना बढ़ के तीन बढ़ रहा है तो एक बात बताइए, आप बोलेंगे क्या सुजीत की, सुजीत की वर्तमान आयु कितनी है, पहले चार थी लेकिन अब कितनी हो गई, अब आठ हो गई है। ध्यान दीजिएगा पहले चार थी लेकिन जब हमने इनको सही किया तो अब कितना हो गया, आठ हो गया। तो सुजीत की तो पूछा है वर्तमान आयु, तो सुजीत की वर्तमान आयु में इस तीन का हम गुणा कर देंगे, मतलब एक की वैल्यू तीन है तो आठ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन गुणे आठ, आठ थ्री के चौबीस, कितनी हो जाएगी बच्चे, चौबीस हो जाएगी। कहने का मतलब कि हमारा उत्तर जो है सॉल्व हो चुका है। अगर किसी को कोई डाउट है तो मुझसे पूछ सकता है। हाँ, आप मैथ्स ही एक्चुअली मैं मैथ्स ही पढ़ाता हूँ यार, तो मैथ्स का ही टीचर था, तो यहाँ पर reasoning हुआ तो reasoning पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, दोनों पढ़ाता हूँ, लेकिन मैथ्स थोड़ा वो है, ठीक है। मुझे मैथ्स आज मुझे आज लग रहा है मैथ्स से पढ़ रही हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप समझ लो, ठीक है। आगे देखते हैं बच्चे, मैथ्स तो यार जान है, ठीक है, मैथ्स मतलब जान है मेरी। आगे देखते हैं बच्चे, इतना समझ में आ चुका है, आप बोलेंगे सर बिल्कुल समझ में आ चुका है, आगे बढ़े, ठीक है भाई आगे बढ़ते हैं, सब लोग सेशन शेयर कर देंगे। चलो क्या बोल रहे हैं कि एक बच्चे की आयु का योग, अच्छा ठीक है, बहुत अच्छा, फटाफट दोस्तों, ठीक है, समझ आ गया। संजय कुमार जी ठीक है, कोई दिक्कत? आप बोलेंगे सर कोई दिक्कत नहीं, दोनों मेथड मैंने बता दिया है। इस पे आ जाओ, क्या बोल रहा है कि चार बच्चों की आयु का योग साठ वर्ष है। चार बच्चों की आयु का एक, देखो पूरा reasoning का क्वेश्चन है भाई, ये पूरा reasoning का क्वेश्चन है, अगर आप देखेंगे सही से ना बच्चों, थोड़ा मैं इसको ठीक नीचे कर दूं, आप लोगों को दिखेगा बढ़िया से, ठीक है। ये पूरा बच्चे reasoning का क्वेश्चन है, आप देखोगे ना एक बार, <clears throat> यहां पर मैथ बिल्कुल नहीं है, ध्यान देना, ये पूरा reasoning का क्वेश्चन है। चार बच्चों की आयु का योग कितना है, साठ वर्ष है। आप बोलेंगे सर एक ठीक है, इतना समझ में आ रहा है कि हमारे जो चार बच्चे हैं उनके अगर चारों बच्चों को मैं मिला दूं तो उनका आयु का कितना हो जाएगा, साठ वर्ष हो जाएगा। आगे बोल रहे बच्चे, उनके जन्म में चार वर्ष का अंतर है, मतलब कि पहला बच्चा, पहला बच्चा जब पैदा हुआ है, चार साल बाद दूसरा हुआ है, उसके चार साल बाद तीसरा हुआ है, उसके चार साल बाद चौथा हुआ है, ठीक ठीक ठीक।
पहला बच्चा जब पैदा हुआ है उसके चार साल बाद, अगर मैं यहाँ पर प्लस कर दूं बच्चों, यहाँ पर प्लस कर दूं, पहला बच्चा जब पैदा हुआ उसके चार साल बाद मेरा दूसरा बच्चा पैदा हुआ है, उसके चार साल बाद मेरा तीसरा बच्चा पैदा हुआ, उसके चार साल बाद मेरा चौथा बच्चा पैदा हुआ। कोई दिक्कत? आप बोलेंगे भैया मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आप बताओ इन चारों को जोड़ने के बाद बच्चे, इन चारों को जोड़ने के बाद उत्तर कितना आ रहा है भैया? हमारा साठ आ रहा है। आप बोलेंगे भैया ठीक है, इतने में तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। X, अब मुझे बताओ, आप बोलेंगे क्या अगर मैं इस इसको इसको x मान लूं, अगर मैं इसको x मान लूं तो चार साल बाद कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा बच्चे x प्लस चार। ये दूसरे बच्चे का आ गया, ये हमारे पहले बच्चे का है, ये हमारे दूसरे बच्चे का है। अब अगर मैं चार साल और जोड़ दूं तो ये हो जाएगा बच्चे x प्लस आठ। आप बोलेंगे ठीक है भैया, ये हमारे तीसरे बच्चे का आ गया। अगर मैं इसमें चार साल और जोड़ दूं बच्चे तो ये हमारा क्या हो जाएगा x प्लस बारह। कितना हो जाएगा x प्लस बारह। चार से आठ हुआ, आठ से बारह हुआ। अब इन सब की वैल्यू कितनी है बच्चे? साठ है। इन सब की कितनी वैल्यू बच्चों? साठ है। मैं थोड़ा सा आगे कर देता हूं अगर यहां पर आपको ना समझ में आए तो, ठीक है। और मैंने इसके वैल्यू x लिया है, कहने का मतलब कि पहले बच्चे को मैंने पहले बच्चे को क्या माना है? x माना है। इतना आप समझ चुके होंगे। आगे बढ़ते हैं। ये एक x, एक x यहां पर, एक x यहां पर और एक x यहां पर, कितने x हो गए बच्चे? आप बोलेंगे भैया हमारे पास चार x हो चुके हैं। मैं बोला ठीक है, तो आगे बताओ बच्चे, यहां पर चार और आठ कितना हो गया? बारह, और बारह कितना हो जाएगा? चौबीस। कितना हो जाएगा भाई? चौबीस हो चुका है। इन सब की वैल्यू कितनी है? साठ है। आप बोलेंगे ठीक है भाई, जरा देखूं किसी का आंसर आया। उमंग चौधरी जी <laughs> बारह, ठीक है। हर्ष गुप्ता, सौरभ सिंह, ठीक है। इतना समझ में आया बच्चे? अब एक बात बताओ, आप क्या बोलेंगे सर क्या बात बताना है? मैं बता रहा हूँ कि बच्चे जब यहाँ पर चार एक्स की वैल्यू यहाँ पर साठ में से चौबीस गया, कितना आएगा बताना बच्चों? चार एक्स <clears throat> छत्तीस आएगा। आप बोलेंगे ठीक है <clears throat> एक मिनट <clears throat> हम्म तो छत्तीस आया दोस्तों। आप बोलेंगे भाई जब x की वैल्यू आपको पता है बच्चे जब कुछ नहीं होता तो हम लोग यहाँ मल्टीप्लाई मानते हैं, तो जब मल्टीप्लाई बराबर के यहाँ पर आएगा तो क्या हो जाएगा भाई? छत्तीस डिवाइड बाय चार, कहने का मतलब है चार नवा छत्तीस। x की वैल्यू कितनी आई भाई हमारी? नौ आई। कितनी आई? नौ। आप बोले ठीक है भैया, जब x की वैल्यू नौ आई तो हमारे सबसे पहले छोटे की आयु पूछा है, और हमारे सबसे छोटे वैल्यू मतलब कि जो पहला वाला बच्चा है उसको हमने x माना है, और उस x की वैल्यू आई कितनी है? नौ। उसी हिसाब से हमारा आंसर कि नौ एकदम राइट होगा कि नहीं? मैं बोलूंगा एकदम राइट होगा। जिनका भी ऑप्शन नौ है बहुत बढ़िया, और जिनका बारह है सब बारह दे रहे हैं अभी भी देखो, प्रिया पांडे, वंदना, उमंग चौधरी, नमिता कुमारी, क्यों बारह है? क्यों बारह है? हाँ एक मुक्का मारूंगा अभी, ध्यान दो सब लोग, ध्यान दो। फिर से बता दूं क्या? अब देखो नौ आ रहा है <laughs> अब नौ आ रहा है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं बच्चे, हो जाती गलती, गलती हो जाती, मैं फिर से बता देता हूँ, ठीक है। अब देखो नौ आ रहा है, मैं फिर से पूरा मिटा के बता देता हूँ बहुत आराम आराम से, ठीक है। चलो मुझे पता है जब सबका गलत है तो एक बार फिर से कर देते हैं, और जिनका सही है शानदार, शानदार बच्चे, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो चलो एक बात देते हैं, बच्चे एक बात बताओ, आप बोलें क्या हमारे पहले वाले, अगर मैं पहले बच्चे को, पहले बच्चे को x मान लूं, पहले बच्चे को x मान लूं, चलो ठीक है मैंने पहले बच्चे को x मान लिया, चार साल का अंतर है, उनकी आयु में चार साल का अंतर है, तो दूसरा बच्चा कब पैदा होगा? वो पैदा होगा पहले वाले के चार साल बाद। आप बोलेंगे ठीक है भैया। तीसरा बच्चा कब होगा बच्चा? ये इस दूसरे वाले के चार साल बाद, चार साल बाद मतलब कि इस x प्लस फोर में, x प्लस फोर में अगर मैं फोर और ऐड कर दूं तो मेरा उत्तर कितना आएगा? x प्लस एट ही तो आएगा ना बेटा। आप बोलेंगे ठीक है सर, तो मैं इस x प्लस एट को यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। आप बोलेंगे ठीक है, आगे बताओ। और जो तीसरा चौथा बच्चा होगा ये इसके चार साल बाद होगा, मतलब कि x प्लस चार साल बाद मतलब कि बारह, और इसकी वैल्यू कितनी दी गई है? साठ। कितनी कितनी दी गई भाई? साठ दी गई है। आप बोलेंगे ठीक है भैया मुझे इतना समझ में आ चुका है, आगे बताओ, आगे बताओ। तो x एक ये भी है, एक यहां पर x है, एक यहां पर और एक यहां पर, कितने x हो गए हमारे पास? चार x हो गए। और नंबर कितने हैं? चार आठ चार बारह, और बारह और बारह कितना होगा भाई? चौबीस होगा। कितना होगा? चौबीस। इनकी वैल्यू कितनी दी हुई है? साठ दी हुई है। आप बोलेंगे ठीक है भैया आगे बताओ। तो बच्चे ये चार एक्स की वैल्यू जब चौबीस साठ इधर जाएगा तो साठ में से माइनस होगी कितना आएगा? छत्तीस आएगा। कहने का मतलब है बच्चे कि इस x की वैल्यू, यहां पर x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? छत्तीस बटे चार। क्यों? क्योंकि यहां पर मल्टीप्लाई होता है, इधर आएगा तो डिवाइड होगा, चार नवा छत्तीस, कितना आ जाएगा बच्चे? नौ आ जाएगा। किसकी? x की वैल्यू। ठीक, हमसे पूछा क्या है भाई? हमसे पहले बच्चे का, सबसे छोटे बच्चे का पूछा है ना। सबसे छोटा मतलब पहला बच्चा, और पहला बच्चा मतलब x, और x की वैल्यू हमने नौ निकाली है, जिनका भी नौ है, शानदार। आप लोग क्या है ये, सबने बारह दिया है, सबने आंसर बारह दिया था, ऐसा क्यों हो रहा है भाई, ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा मत करो बच्चों, जब गलत आ रहा है तो गलत बताओ, नहीं आ रहा नहीं आ रहा है बताओ। ऐसा देख के आप बताएंगे तो क्या मतलब है बताओ, कोई मतलब है? हम्म, ठीक है, ध्यान से चलो हो गया, आगे बढ़े। देखो इतने भी सिंपल क्वेश्चन नहीं होंगे बच्चे, ध्यान दो आप, ठीक है। चलो ये ये सिंपल नहीं है, ये it is good question, it's a moderate kind of question, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं हमारे एग्जाम में। डन, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो सेशन सब लोग शेयर कर देंगे और मैं अगले वाले क्वेश्चन पे शेयर करता हूँ भाई। चलो क्या बोल रहा है? हाँ दोस्तों, SSC GD के लिए दो हज़ार चौबीस के लिए जो हमारा वो आया है, ठीक है, उसके एनालिसिस की गई, सबसे सटीक एनालिसिस सर ने किया है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और आठ बजे सर की क्लास है, आप देखिएगा कि आपके उसके बेसिस पे जिस भी स्टेट का जो भी कट ऑफ रहने वाला है सर बताने वाले, ठीक है, तो आप सब लोग जुड़िएगा। चलिए आगे आते हैं, इस पे करिए भाई सब लोग। <clears throat> वैसा ही प्रश्न है, वैसा ही प्रश्न है, सब लोग आराम से, अरे यार ठीक है, चलो चलो ठीक है, वैसा ही प्रश्न है, सब लोग जरा एक मिनट करता हूँ, इसको जरा यहाँ करता हूँ यार, और थोड़ा नीचे करता हूँ ताकि आपको दिखे बढ़िया से। हम्म, परफेक्ट। बच्चे जरा बताना सब लोग, वैसा ही प्रश्न है सबके, ठीक है। स, प्रीति प्रजापति सर चौबीस कहाँ से आया है सर? अरे बिल्कुल मैं बता दूंगा चौबीस कहाँ। प्रीति प्रीति सब किए हैं, चलो ठीक है, अच्छा ठीक है ठीक है, मैं कर देख लो, देखो प्रीति ध्यान ध्यान दो बच्चे, यहाँ पर ध्यान दो बच्चा, और जिनको भी चौबीस ना समझना वो ध्यान दे। एक एक्स मैंने ये लिया है, एक एक्स मुझे जोड़ना है, मुझे इन सबको जोड़ना है। मैंने बताया ना कि मान लो कि पहले वाले की उम्र, अगर ये पहले वाले की उम्र है, दूसरे वाले की बेटे इससे चार साल बड़ी होगी। एक मिनट रुको तो ये चेंज करता हूँ। ये पहले वाले की उम्र है, ये किसकी बेटे, पहले वाले की उम्र है, कितना एक्स है, चार साल बाद कितनी हो जाएगी? मैं बोल दूं, अगर मैं बोल दूं, जब मैंने आपको पहला क्वेश्चन कराया था, ये कहाँ गया, एकदम पहला क्वेश्चन कहाँ पे है ये बताओ। जब मैंने बताया था ना ये वाला कि बच्चों बताओ कि भाई की आयु से चार वर्ष कम है, मतलब कि जो चार वर्ष मैंने यहाँ पर माइनस किया है, ध्यान दो, जो चार वर्ष मैंने यहाँ पर माइनस किया है वो वो इसीलिए किया था। मैं थोड़ा बता देता हूँ, थोड़ा यहाँ पर बता देता हूँ कि मान लो मेरी आयु, यहाँ पर राम जी हैं, यहाँ पर राम जी हैं, ध्यान दो, राम जी हैं इनकी, और यहाँ पर श्याम जी हैं। क्या बोल रहा है कि जो राम जी हैं श्याम जी से पांच साल बड़े हैं, तो मान लो अगर श्याम जी एक्स हैं तो राम जी कितने होंगे, एक्स प्लस पांच हो जाएंगे। फिर से बता देता हूं, जो हमारे श्याम जी हैं और जो हमारे राम जी हैं, कहने का मतलब है कि जो हमारे श्याम जी से पांच साल बड़े हैं, कौन राम, कौन राम, किनसे, श्याम से, कितने साल, पांच साल। तो हम उसको लिखेंगे कैसे, मान लीजिए इनकी आयु एक्स है तो इनकी एक्स प्लस पांच हो जाएगी। अब आप इतना समझ लिए बच्चे, अगर आप इतना समझ लिए तो आप सीधा प्रश्न पे आते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद पहले वाले की आयु एक्स है, दूसरे वाले की एक्स प्लस चार हो जाएगी, तीसरे वाले की कितनी हो जाएगी, अरे मैंने यहाँ पर दो, दो बार लिख दिया एक्स, एक मिनट बच्चे, ठीक है, एक मिनट बच्चों, बस एक मिनट, my mistake my mistake, यहाँ पर एक प्लस आएगा, ठीक है, हाँ। दूसरे वाले कितनी हो जाएगी बच्चे, एक्स प्लस आठ हो जाएगी तीसरे वाले की, चार साल बाद, ये फिर चार साल बाद, और ये भी चार साल बाद, ठीक है। अब आप बोलेंगे भैया चौबीस कैसे आया, तो मैं बताता हूं, एक एक्स यहां पर, एक एक्स यहां पर, एक एक्स यहां पर और एक एक्स यहां पर, कितने एक्स हो गए, चार एक्स, और ये चार और ये आठ कितना हो गया बारह, और ये बारह कितना हो गया चौबीस, कितना हो गया भाई चौबीस हो गया। कोई दिक्कत, आप बोलेंगे भैया कोई दिक्कत नहीं, और हमें ये चीज समझ में आ चुकी है, ठीक है। ये एक्स, ए एक्स, एक एक्स, एक एक्स, कितने एक्स, चार एक्स, ये चार और ये आठ कितने हो गए भाई, चार और आठ बारह, और बारह और यहां पर बारह कितने हो जाएंगे चौबीस, ठीक। और इन सब की वैल्यू कितनी दी गई, साठ दी गई, कोई दिक्कत नहीं। अरे बाप रे, बोर्ड ब्लैक, मैं आ, क्या नाम है, फौजी, फौजन मैम कल से मैं पक्का बोल दूंगा उनको भाई ब्लैक होना चाहिए, बच्चों को मेरे दर्द होता है आंखों में, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, आगे देखते हैं बच्चे। चलिए ये बताइए सब लोग <clears throat> कि पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात। चलो पहले मैं रेशियो मेथड बता देता हूं कि मान लीजिए हमारे ये पिताजी हैं, ये कौन है हमारे पिताजी हैं, और ये हमारे कौन है भैया, पुत्र जी हैं। आप बोलेंगे भैया कोई दिक्कत नहीं है, आप चलो बताओ आगे बताओ। भैया एक बात बताओ, पिता और पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है, और आयु कौन सी हमारी वर्तमान की बात कर रहे हैं हम लोग, किसकी बात कर रहे हैं बच्चे, वर्तमान की। कितनी हुए, छह रेशियो एक। कोई दिक्कत? आप बोलेंगे भैया कोई दिक्कत नहीं है। चार वर्ष बाद उनकी आयु, चार वर्ष बाद, कितने वर्ष बाद बच्चे, चार वर्ष बाद, चार वर्ष बाद उनकी आयु कितनी हो जा रही है, चार और एक।
आप बस छोटी सी एक बात बताइएगा, अगर आज मेरे पापा की उम्र 40 साल है और मेरी उम्र 20 साल है, वैसे 40 साल नहीं है, मान लो <laughs> थोड़ा बढ़ाते हैं, आज मेरे पापा की उम्र 60 साल है और मेरी 30 साल है, अगर मेरे पापा की उम्र 60 साल है और मेरी 30 साल, 30 साल है, सच में, अरे ठीक है कोई नहीं, समझ गए, कोई बात नहीं, चलो आज मेरे पापा की उम्र 60 साल है और मेरी आयु 30 साल है, तो 10 वर्ष बाद मेरे पापा 70 वर्ष के होंगे और मेरी आयु तो 40 साल की हो जाएगी। ठीक है, कहने का मतलब कि हमारे बीच का जो डिफरेंस है वो कभी नहीं बदलेगा। तो बच्चे एक बात बताओ, अभी इनके आयु के बीच का डिफरेंस कितना है, 5 है, और इनके आयु का डिफरेंस कितना है बच्चे, 3 है। तो आप बोलेंगे भैया यहाँ पर तो इनके आयु का डिफरेंस 5 आ रहा है, यहाँ पर इनके आयु का डिफरेंस 3 आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम सबको पहले बराबर करेंगे। कैसे बराबर करेंगे, 5 और 3 को बराबर करेंगे, तो यहाँ पर मैं 5 का गुणा कर दूंगा तो यहाँ पर भी 15 हो जाएगा, और यहां पर 3 का गुणा कर दूंगा तो यहां पर भी 15 हो जाएगा। इतना आप समझ लो, ठीक। मनोज मिला, अरे अरे वाह यार <laughs> ठीक है, चलो ध्यान से। 6, आदिवासी भाई आपका 6 आया है, ठीक है, देख लेते हैं। ठीक है, अब आप बोलेंगे ठीक है सर, जब मैंने इसको 15 करना था तो मैंने 3 से मल्टीप्लाई किया तो 6 त्रिक कितना हो जाएगा, 18। जब इसको 15 था, अरे यार ये ज़्यादा यहाँ पे जंबल हो जाएगा, एक मिनट बच्चों, मैं इसको अब यहां पर कर रहा हूं बचा हुआ पोर्शन। जब मुझे इसको ध्यान देना, जब मुझे इसको 15 करना था तो मैंने किससे मल्टीप्लाई किया, 3 से, तो इस 3 का मल्टीप्लाई इस 6 में भी करूंगा। मैं यहां लिखता हूं पिता, ठीक है, यहां पर लिखता हूं पुत्र। मैं इस 3 का मल्टीप्लाई 6 में करूंगा तो कितना हो जाएगा भाई, 18 हो जाएगा। इस 3 का मल्टीप्लाई मैं 1 में करूंगा तो मित्रा कितना हो जाएगा भाई, 3 हो जाएगा। आप बोलेंगे भाई ठीक है, आगे बताओ। अब मैं नीचे वाले को 15 करने के लिए मैंने किससे मल्टीप्लाई किया है, मैंने किया है 5 से, तो 5 का गुणा अगर 4 में करूं तो कितना हो जाएगा भाई, 20 हो जाएगा। आगे 5 का गुणा 1 में करूं तो कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। और इनके बीच का अंतर कितना बोला गया है, कितने साल का अंतर बोला गया है बताइए जरा, तो कितने साल का बोला गया है, 4 वर्ष बाद। कितने वर्ष बाद बच्चों, 4 वर्ष बाद। कितने वर्ष बाद, 4 वर्ष बाद। लेकिन इनके बीच में अंतर बचा कितना, यहां पर भी 2 आ रहा है, यहां पर भी 2 आ रहा है। कहने का मतलब है इस 2 की वैल्यू कितनी है, 4 है। 2 की वैल्यू कितनी है, 4। तो 1 की वैल्यू कितनी होगी बच्चे, 4/2। कितनी हो जाएगी, 4/2। हमारा उत्तर आ जाएगा 2। कहने का मतलब इस x को मान लो, तो यहां पर x की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, 2 आ गई। आप बोलेंगे ठीक है भैया, अब क्या पूछा है हमसे, तो पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है। भाई पुत्र की वर्तमान आयु तो यहां पर पहले कितनी थी, 1 थी, लेकिन हमने क्या किया, हमने पहले इसको सही किया। हमने क्या किया, सही किया, तो अब कितनी है, 3 है। और 3 है का मतलब कि 3x है, तो x की वैल्यू हमने कितनी निकाली है, 2 निकाली है, तो 3 दूनी कितना हो जाएगा, 6 आएगा। और जिनका भी आदिवासी भाई का पहले था, जिनका भी उत्तर 6 है, शानदार जबरदस्त बहुत बढ़िया। ये हमारे रेशियो मेथड से हुआ है, मैंने बहुत स्लो स्लो बताया, अगर आपको ना समझा तो फिर से आप देख लीजिएगा, ठीक है। चलो, और किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? अगर दिक्कत है तो बोलो, बताओ, नहीं तो फिर आगे बढ़ता हूँ। और भी प्रश्न है मेरे पास यार, अभी 6 ही प्रश्न हुए हैं। क्या बच्चों आप भी जल्दी करो <clears throat> सब लोग फटाफट। Harsh Gupta 6 is answer, very good. Faujan ji बहुत बढ़िया मैम, ठीक, डन। आगे <clears throat> चलो भाई, ये देखो, ये भी बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, this is also very good concept, ध्यान दीजिएगा।
हम्म। चलो क्या बोला कि दो भाइयों की वर्तमान आयु एक दो है और पांच वर्ष पहले, अभी तक बच्चे हम पांच वर्ष बात कर रहे थे, अब हम क्या कर रहे हैं पांच वर्ष पहले। अभी तक हम क्या कर रहे थे पांच वर्ष बात कर रहे थे, अब हम कह रहे हैं पांच वर्ष पहले। मान लो कि मेरी आयु आज तीस साल है तो पाँच वर्ष पहले मैं कितने का था, पच्चीस का। अगर मेरी आयु आज पच्चीस साल है तो पाँच वर्ष में कितने का था, बीस का। अगर मेरी आयु आज बीस है तो पाँच वर्ष में कितने का साल, पंद्रह का। बोले सर पंद्रह थोड़ी है, तो बोला कोई बात नहीं, प्रश्न पे आओ तब, दिल पे क्यों जा रहे हो। चलो जी मास्टर ओके। <laughs> अरे बाप रे, मैं भी अपने टीचर को मास्टर ही बोलता था तो अजीब लगता है थोड़ा, भैया बोलो यार, ठीक है। चलो दो भाइयों की वर्तमान आयु क्या है भाई, एक और दो है। आप बोले ठीक है भैया, ये मेरा भाई नंबर वन है, ये भाई नंबर टू है, ठीक ठीक, कोई दिक्कत? आप बोले ठीक है। अब इनकी जो वर्तमान आयु नहीं यार, ऐसे अजीब लगे यार, मेरा ए है और ये हमारा भाई बी है, ठीक है भाई। आप बोले ठीक है। उनकी वर्तमान आयु कितनी है भाई, एक और दो। कौन सी आयु है ये? ये हमारी वर्तमान आयु है, ठीक है। आप बोलेंगे ठीक है। अब क्या बोल रहा है, पांच वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात कितना था? अरे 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 अरे, what a concept, what a concept भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत अच्छे। थोड़ा यहाँ पे देख लेते हैं, चलो <clears throat> दिख रहा होगा आपको कैमरे में, बिल्कुल दिख रहा है। चलो भाई यहाँ करते हैं। बच्चे एक बात बताओ, बच्चे एक बात बताओ, अगर मैं यहाँ पर तीन अनुपाते दो एक और बी का, मैं बोल दूं कि भाई तीन अनुपाते दो हमारे ए और बी का एज है, ठीक है, आप बोलेंगे ठीक है सर। तो दो साल बाद मतलब कि जब हम नीचे जाएंगे, हम भविष्य में जा रहे हैं, दो साल का बात कहने का मतलब है कि हम कहाँ जा रहे हैं, हम भविष्य में जा रहे हैं। लेकिन जब मैं दो साल पहले की बात करूंगा तो मैं कहाँ जा रहा हूं, ऊपर। कहां पर भाई, पास्ट में। कहां पर, पास्ट में। पास्ट को क्या बोलते हैं, भविष्य, भूत। कहां जा रहा हूं भाई, भूतकाल में। कहां पे जा रहा हूं भाई, भूतकाल में। भूत ऐसे लिखते हैं शायद, ठीक है, भूतकाल में जा रहा हूं। अब बताओ बच्चों, इसका आंसर आप सभी लोग मुझे बताएंगे फटाफट, तो सब लोग बताएंगे। जी भैया, उमंग भैया शादी हो गई? नहीं यार अभी तो नहीं हुई है। <laughs> जीवन में कुछ बनो यार, शादी वादी क्या है, चलो वो सब देखा जाएगा भाई, अभी तो बहुत जीवन है, शादी वादी क्या बात है। चलो hello sir, Anamika Yadav ji, hello MBD। चलो यहाँ पे ध्यान दो सब लोग, दो भाइयों की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है भाई, एक और दो है। मैं बोला चलो ठीक है, इनकी जो वर्तमान आयु है, यहाँ पर मैं लिखता हूँ वर्तमान आयु कितना है, वर्तमान में आयु कितनी है, एक और दो। आप बोलेंगे ठीक है भैया। पांच वर्ष पहले आयु कितनी थी भाई, ध्यान देना, पांच वर्ष पहले, जब यहां पर पांच वर्ष पहले आयु कितनी थी, ये आयु थी एक अनुपाते तीन। कितनी थी भाई, एक अनुपाते तीन। आप बोलेंगे भैया ठीक है कोई दिक्कत नहीं, भाई कोई दिक्कत नहीं है। अब जब हम ऊपर जाएंगे तो कहां पर जाएंगे, हम बताएंगे कि ये वर्तमान आयु है, लेकिन यहां पर ये वाली कौन सी आयु है, ये है पांच वर्ष पहले की, पांच वर्ष पहले की। इसमें कोई दिक्कत? आप बोलेंगे कोई दिक्कत नहीं है।
बस एक ही दिक्कत है, मैं बोलूँगा क्या दिक्कत है, आप भैया बोले थे कि जब वर्तमान जो हमारी आयु है, जो हमारी आयु है उसका जो डिफरेंस है वो हमेशा सेम होता है। यहाँ पर दो आएगा तो यहाँ पर भी कितना आएगा भाई, एक आएगा। आप बोलेंगे भैया लेकिन जब इसका डिफरेंस पाँच साल पहले दो था और यहाँ पर डिफरेंस एक आ रहा है, मतलब कुछ तो गलत है। बोलूँगा कोई दिक्कत नहीं, जब कुछ गलत है उसको सही करो। आप बोलेंगे क्या, यहाँ पर दो है तो यहाँ पर भी दो से क्या करो, गुणा करो, दो से क्या करो, गुणा करोगे। जो आपने इसको दो बनाने के लिए दो से गुणा किया है तो आप इसको भी दो से गुणा करेंगे कितना आएगा दो, और आप इसको भी दो से गुणा करेंगे कितना आएगा चार। दो में एक का गुणा करेंगे तो दो आएगा बच्चे, दो में दो का गुणा करेंगे चार आएगा। कोई दिक्कत? आप बोलेंगे भैया कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन भैया एक बात बताओ। मैं बोलूँगा क्या बच्चे क्या बात बताना है? आप बोलेंगे भैया हम किसको देखेंगे, हम इसको देखेंगे और अब इसको देखेंगे। कोई दिक्कत बच्चों? चलो सर लखनऊ से सैलू फौजी गुड, हम लोग भी यूपी की धरती से हैं, लखनऊ क्या है, चलो पूरा उत्तर प्रदेश अपना है। <laughs> चलो बच्चों ध्यान दो, ठीक है। क्या बोल रहे हैं कि पांच वर्ष पहले की बात की गई। बच्चों एक बात बताओ, पांच वर्ष पहले एक था, अब कितना है, दो है, कितना बढ़ा एक। पांच वर्ष पहले कितना था, तीन है, अब कितना है चार, कितना बढ़ा भाई एक। मतलब कहने का मतलब कि जो मेरे एक की वैल्यू है, जो मेरे एक एक्स की वैल्यू है, कितना आ रहा है, पांच आ रहा है, ठीक है। तो हमारी वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी? आप बताएंगे सर वर्तमान आयु मेरी एक है, लेकिन एक एक्स है, कहने का मतलब है, एक मिनट, एक एक्स है, ठीक है, आप समझ लीजिएगा यहाँ पर एक्स है, ठीक है। आप बोलेंगे ठीक है भैया कोई दिक्कत नहीं, हम समझ गए, सबका मतलब एक्स ले लिया मैंने। आप बताओगे बच्चे, मैं बोला क्या बताना है सर आपको, जब इस समय हमारे एक्स की वैल्यू कितनी निकाली भाई, पांच निकाली, और वर्तमान आयु कितनी है, एक एक्स है, कितनी है भाई, एक एक्स है, एक एक्स है, और उसकी कितनी है, दो एक्स है। पांच का गुणा करो कितना हो जाएगा, पांच एक कम पांच और पांच दूनी के दस, ठीक। कोई दिक्कत? आप बोलेंगे भैया मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बच्चे एक बात बताओ, आप बोलेंगे क्या सर आपने तो बोला था कि हमने आयु ये वाला निकाला है, हम इससे और इससे कंपेयर कर रहे हैं, तो आपने ये वाला क्यों लिखा? मैं बोलूँगा बिल्कुल सही, तुरंत हमारा ये गलत हो जाएगा और जिन्होंने भी ऐसा किया होगा उनका आंसर नहीं आएगा, ठीक है। एक और दो आ रहा है, ठीक है, देख लेते हैं एक दो आ रहा है तो। अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए कि हम लोग कंपेयर किससे किए, हम लोग इसको इससे कंपेयर किए, तो हमारी वर्तमान आयु कौन सी, हमारी वर्तमान आयु बच्चे, अब हमारी जो वर्तमान आयु है वो ये है। अब कौन सी है वर्तमान आयु, ये, ठीक है। चलो इसको जरा लिख लो, तो इसको जरा लिख लो, यहाँ पर वर्तमान आयु कितनी है, यहाँ पर हमारी वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, दो रेशियो चार, कितनी हो जाएगी, दो रेशियो चार, और x तो हम लगा देंगे, ठीक है। अब आप बोलेंगे ठीक है भैया, तो x की वैल्यू हमने कितनी निकाली है, पांच निकाली है, तो पांच दूनी के कितना होगा, ये दस हो जाएगा, पांच चौके कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। आगे प्रश्न पढ़ते हैं तो पांच वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा, पांच वर्ष बाद ये हमारा पंद्रह का हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, बीस और पांच पच्चीस का हो जाएगा। कहने का मतलब पांच तिहाई पंद्रह और पांच पच्चे पच्चीस, कहने का मतलब है कि मेरा उत्तर बच्चे, मेरा रेशियो तीन रेशियो पांच होगा, मेरा रेशियो दोस्तों तीन रेशियो पांच होगा। कितना भी आंसर तीन रेशियो पांच जरा मैं देखूं तो आया है किसी का? अभिषेक कुमार बहुत बढ़िया, पालमपुर मैं बहुत सीरियस हो रहा हूँ, क्यों भाई? वन टू कैसे? चंदन सिंह गुड, नीरज कुशवाहा सर नहीं, ध्यान दो सब लोग, ध्यान दो भाई, सब लोग ध्यान दो, ठीक है। जिनका भी गलत है ध्यान दो, और जिनका गलत नहीं है वो आगे बढ़ें, ठीक है। अरे यार बहुत टाइम हो गया, चलो दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना प्रश्न ब-, ब-, काफी है। अगर मेरे पास लगता है कि और प्रश्न होंगे, मुझे और प्रश्न आपको कराने हैं, तो मैं बिल्कुल कल लेकर आ जाऊंगा, ठीक है, आपको पता चल जाएगी, ठीक है। सुर-, अ, संजय कुमार आर्मी लवर बहुत अच्छे सर, प्रीति बहुत अच्छे, ठीक है। सी इज द आंसर, कैसे आया समझ में आया सबको, ठीक है दोस्तों। आज के लिए इतना बहुत है, टाइम थोड़ा ज़्यादा ही हो गया, कितना हो गया, तो ठीक है दोस्तों 53 बहुत है इतना। थोड़ा सा आप समझिएगा, अगर आपको ना समझ में आए बच्चे ना, थोड़ा सा आप इस क्लास को फिर से देखिएगा, थोड़ा टू एक्स पे देख लीजिएगा, फटाफट मैंने बता दूंगा, थोड़ा अगर मैंने धीरे बताया तो मैं थोड़ा फास्ट समझ में आएंगे, ठीक है मैम। चलो ठीक है, कल की क्लास में मिलते हैं दोस्तों, कल देखते हैं क्या कौन चैप्टर चलता है, ठीक है। चलो आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के दिन में, और जिसका भी आज व्रत है भाई पानी पीते रहो और ख्याल रखो, ठीक है, एकदम डटे रहो, करते रहो, आज नहीं तो कल पक्का आपको सक्सेस मिलेगी, ठीक है। जैसे कि मैं अपने आप को सोचता हूँ, आज नहीं तो कल बहुत सक्सेस होंगे, ठीक है। चलो हर हर महादेव दोस्तों, चलिए आप सभी को, चलिए भाई। हाँ, राम।